हेलो, नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्ज द्वारा किए गए जो सुधार कार्य हैं उनके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, जो लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्ज है ये बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल था। तो इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपको ये सब पढ़ाया था। और जो ला, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्ज है यह है सत्रह सौ और बहत्तर ईस्वी में गवर्नर के पद पे भारत भेजा गया था। और ये गवर्नर के पद पर सत्रह सौ बहत्तर से तिहत्तर ईस्वी तक रहता है। और फिर यह है सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में गवर्नर जनरल के पद पर आता है जो सत्रह सौ पच्चीस ईस्वी तक रहता है। तो जो लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्ज है इसने मतलब अपने पद पे रहते हुए कई मतलब कार्यों में कई कई मतलब जो यहाँ के प्रशासन में कई प्रॉब्लम्स आ रही थी उनमें इसने सुधार किए थे। तो सबसे जो ज़्यादा बड़ी दिक्कत थी वो था क्लाइव द्वारा लगाया गया बंगाल में द्वैध शासन, उसको इसने हटाया था, ठीक है। और उससे क्या हुआ कि यहाँ की जनता को काफ़ी रिलैक्सेशन मिले थे, ठीक है। तो और भी कई सारे ऐसे सुधार हैं जो लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्ज ने किए हैं। इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, जो लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्ज है ये एक महत्वाकांक्षी व्यक्ति था और भारत में ब्रिटिश राज्य को भी ये सुदृढ़ करना चाहता था। अतः उसने अपने उद्देश्य की पूर्ति के लिए कई सुधार भी किए थे और मतलब भारत की जनता के हितों को भी इसने ध्यान में रखा था, ठीक है। तो देखिएगा, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्ज एक महत्वाकांक्षी व्यक्ति था और भारत में ब्रिटिश राज्य को सुदृढ़ करना चाहता है, ठीक है। और कई इसने कार्य किए, वो देखिएगा शासन संबंधी कार्य। तो जो लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्ज है इसने मतलब जो क्लाइव द्वारा बंगाल में द्वैध शासन है उसको मतलब इसने ख़त्म कर दिया था। तो सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में क्लाइव ने बंगाल में द्वैध शासन की स्थापना की थी और कंपनी एवं बंगाल के लोगों के लिए ये जो व्यवस्था थी ये हानिप्रद थी। अतः कंपनी के संचालकों के आदेशानुसार सत्रह सौ बहत्तर में वारेन हेस्टिंग्ज ने बंगाल में द्वैध शासन को समाप्त कर दिया था। बंगाल के उपनवाब मोहम्मद रजा खां और बिहार के उपनवाब राजा सिताब राय को पद मुक्त कर दिया गया। उन पर मुकदमे चलाए गए और अंत में दोनों को न्यायालय ने मुक्त भी करवा लिया था, ठीक है। तो ये था मतलब कि ये जो लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्ज है इसका शासन संबंधी कार्य। और इसके अलावा इसने बंगाल के नवाब को शासन के दायित्वों से मुक्त कर दिया। क्यों अब? क्योंकि अब स्वयं कंपनी ने प्रशासन का दायित्व ग्रहण कर लिया था। बंगाल का नवाब नजमुद्दौला अभी अल्पवयस्क था, अतः मीर जाफर की विधवा पत्नी मुन्नी बेगम को उसकी संरक्षिका घोषित किया गया। नवाब की पेंशन तिरपन लाख रुपए वार्षिक से घटाकर सोलह लाख रुपए कर दी गई थी। मुर्शिदाबाद के स्थान पर कलकत्ता को राजधानी बनाया गया। राजकोष को भी मुर्शिदाबाद से कलकत्ता स्थानांतरित कर दिया गया। कंपनी के कर्मचारियों पर घूस लेने तथा उपहार भेंट आदि स्वीकार करने पर प्रतिबंध लगा दिया गया। चोर डाकुओं एवं लुटेरों का भी दमन किया गया। तो मतलब जो लॉर्ड वारेन हेस्टिंग्ज है उसने शासन संबंधी कई अच्छे अच्छे कार्य किए थे। अगला पॉइंट आता है व्यापार संबंधी सुधार। तो वारेन हेस्टिंग्ज ने दस्तक प्रथा, दस्तक प्रथा मतलब निःशुल्क व्यापार का अधिकार पत्र, ठीक है, इसको समाप्त कर दिया और कंपनी के कर्मचारियों के निजी व्यापार पर भी प्रतिबंध लगा दिया था। वारेन हेस्टिंग्ज के पहले चुंगी वसूल करने के लिए अनेक स्थानों पर चुंगी चौकियां स्थापित थी, परंतु वारेन हेस्टिंग्ज ने इन समस्त चुंगी चौकियों को समाप्त कर दिया। केवल पांच चुंगी चौकियां, वो कौन सी थी? कलकत्ता, हुगली, ढाका, मुर्शिदाबाद तथा पटना में स्थापित की गई थी। नमक, सुपारी और तंबाकू के अलावा अन्य सभी वस्तुओं पर चुंगी मतलब दो दो या फिर दो से ज़्यादा मतलब प्रतिशत कर दी गई और यह चुंगी यूरोपीय एवं भारतीय दोनों ही व्यापारियों से समान रूप से ली जाती थी। वारेन हेस्टिंग्ज ने व्यापार की उन्नति के लिए मिस्र, भूटान, तिब्बत जैसे देशों के साथ व्यापारिक संधियां की। अफीम और नमक का व्यापार पूर्ण रूप से सरकारी नियंत्रण में कर दिया गया था। ये था वारेन हेस्टिंग्ज का व्यापार संबंधी सुधार। अगला पॉइंट आता आर्थिक सुधार। तो वारेन हेस्टिंग्ज ने मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को दी जाने वाली पेंशन 26 लाख रुपए की राशि बंद कर दी, क्योंकि वह अंग्रेजों का संरक्षण छोड़कर मराठों के संरक्षण में चला गया था। और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय से इलाहाबाद तथा कड़ा के जिले भी छीन लिए गए तथा ये दोनों जिले अवध के नवाब को दे दिए गए। इसके बदले में अवध के नवाब से 50 लाख रुपए ले लिए गए थे। ठीक है, अगला पॉइंट आता है लगान व्यवस्था में सुधार। तो सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में वारेन हेस्टिंग्ज ने पाँच वर्षीय बंदोबस्त लागू किया। इसके अनुसार पाँच वर्ष के लिए भूमि सबसे अधिक बोली लगाने वाले व्यक्ति को सौंप दी जाती थी। प्राय इस कार्य के लिए जमींदारों को प्राथमिकता दी जाती थी। जमींदार अपने किसानों को जमीन का पट्टा देता था, जिसमें उनके द्वारा जमींदार को दी जाने वाली लगान की राशि का उल्लेख होता था। जिले में लगान वसूल करने का कार्य कलेक्टर को सौंपा गया और उसकी सहायता के लिए भारतीय दीवान नियुक्त किए गए। लगान की वसूली और दीवानी न्याय के लिए प्रत्येक जिले में दीवानी अदालतें स्थापित की गई। लगान व्यवस्था पर नियंत्रण रखने के लिए मुर्शिदाबाद तथा पटना में भू राजस्व नियंत्रण परिषदों की स्थापना की गई। गवर्नर तथा उसकी कौंसिल को राजस्व मंडल के नाम से पुकारा जाने लगा, क्योंकि यह समस्त भू राजस्व प्रशासन पर नियंत्रण रखती थी। ठीक है, और जो वारेन हेस्टिंग्ज है, इसने जो ये लगान व्यवस्था प्रारंभ करी थी, ये बहुत ज़्यादा दोषपूर्ण भी थी और किसानों की दशा बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और इसके लिए सत्रह सौ तिहत्तर में एक नई योजना स्वीकार की गई, जिसके पहले भाग को सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में लागू किया गया। इस योजना के अनुसार समस्त बंगाल प्रेसिडेंटी को प्रेसिडेंसी को छः डिवीज़नों में बांट दिया गया। ये छः डिवीज़न कौन से थे? कलकत्ता, बर्दवान, ढाका, मुर्शिदाबाद, दिनाजपुर और पटना। प्रत्येक डिवीज़न के लिए एक प्रांतीय परिषद स्थापित की गई और उसकी सहायता के लिए एक दीवान की नियुक्ति की गई। कलेक्टर के स्थान पर भारतीय राजस्व अधिकारी नियुक्त किए गए जो नायब कहलाते थे। कुछ समय बाद वॉरेन हेस्टिंग्स ने पुनः एक वर्षीय बंदोबस्त लागू कर दिया। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में योजना का दूसरा भाग लागू किया गया। प्रांतीय परिषदें समाप्त कर दी गई तथा जिलों का राजस्व प्रशासन भारतीय नायबों को ही सौंपा गया। केंद्र में एक नवीन राजस्व बोर्ड की स्थापना की गई, जिसकी सहायता के लिए एक दीवान की नियुक्ति की गई थी। ठीक है, इसके बाद अगला पॉइंट आता है पुलिस व्यवस्था। वारेन हेस्टिंग्स ने पुलिस विभाग का भी पुनर्गठन किया। प्रत्येक जिले में एक स्वतंत्र पुलिस अधिकारी की नियुक्ति की और चोर हैं, डाकू हैं, इनका भी इसने कठोरतापूर्वक दमन किया। चोरों और डाकुओं को गिरफ्तार करके उन्हें गाँवों में फांसी पर लटका दिया जाता था। ढोंगी सन्यासियों का भी दमन कर दिया गया। वारेन हेस्टिंग्स की इस कार्यवाही से बंगाल में शांति और व्यवस्था भी स्थापित हुई थी। ठीक है, तो मतलब कि ये थे आपके वारेन हेस्टिंग्स द्वारा किए गए जो सुधार कार्य हैं वो। और अब देखिएगा वारेन हेस्टिंग्स के सुधारों का क्या मतलब मूल्यांकन रहा। तो वारेन हेस्टिंग्स है वह एक महत्वाकांक्षी व्यक्ति था। उसने अनेक प्रशास प्रशासकीय परिवर्तन किए तथा एक नवीन शासन व्यवस्था की स्थापना की। उसने जो शासन व्यवस्था स्थापित की वह परिवर्तित शासकों के लिए एक आदर्श सिद्ध हुई। सर विलियम हंटर का कथन है कि वारेन हेस्टिंग्स ने उस नागरिक शासन प्रणाली की नींव डाली जिस पर कॉर्नवालिस ने एक विशाल भवन का निर्माण किया। ये ये है उचित भी कहा गया है कि यदि क्लाइव भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का संस्थापक था तो वारेन हेस्टिंग्स एक प्रशासनिक संगठनकर्ता था। ठीक है, तो देखिएगा ये जो हमने वीडियो बनाया एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। वीडियो को आप ध्यान से सुने, देखें और आप अपने सुझाव आप अपने सुझाव भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दे सकते हैं। और आगे की वीडियो में हम वारेन हेस्टिंग्स के जो कार्य हैं, मतलब जो प्रशासनिक परिवर्तन हैं उनके बारे में हम आपको पढ़ाएंगे। और मतलब इसने प्रशासन में क्या-क्या परिवर्तन किए थे उन सभी बातों के बारे में हम आपको बताएंगे। तो बने रहें हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे।